Assalamu alaikum, welcome to my YouTube channel Towards Medicine. Today we will discuss about glycosaminoglycans और gags. So let's start it. अब glycosaminoglycans क्या हैं? ये हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स हैं। हमने पीछे पढ़ा था कि जो पॉलीसेकेराइड्स हैं उनको टू टाइप्स के अंदर क्लासीफाई करते हैं, होमोपॉलीसेकेराइड्स और हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स। तो जो gags हैं ये हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स हैं, ये एसिडिक शुगर और अमाइनो शुगर से मिलकर बनते हैं। इनके अंदर मोनोमर जो है वो एक एक ही तरह का नहीं होता। तो उसके बाद इनकी प्रॉपर्टी क्या होती है कि इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। अब जो नेगेटिव चार्ज होता है इनके ऊपर, इसकी वजह से ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं। मिसाल के तौर पे गैग की एक चेन ये होती है, ठीक है, एक चेन ये है। अब दोनों पे नेगेटिव चार्ज है तो दोनों जो हैं एक दूसरे को रिपेल करेंगे, एक दूसरे को परे धकेलते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से ये जो है लार्ज स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। उनके दरमियान में जो ये जगह है इसको फिल अप कर रहा होता है वाटर, ठीक है। तो इसकी वजह से gags जो हैं ये लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर को होल्ड करते हैं, ठीक है, large amount of water holding इसको करते हैं, ठीक है। उसके बाद ये पाए कहाँ पे जाते हैं, ठीक है, ये पाए जाते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंदर। अब एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंदर ये जेल लाइक मटेरियल के तौर पे मौजूद होते हैं, लाइक जेल लाइक मटेरियल, ठीक है। वहाँ पे अब ये क्या करते हैं, वहाँ पे डिफरेंट प्रोटीन होती हैं एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंदर। मिसाल के तौर पे ये फाइब्रोनेक्टिन है, इलास्टिन है, कोलेजन जा रही है, ठीक है। इस तरह डिफरेंट प्रोटीन का जो है एक मैश वर्क बना होता है। तो ये जो प्रोटीन का मैश वर्क है इसके दरमियान जो स्पेस होती है इस स्पेस को ये जेल लाइक मटेरियल बना के फिल कर रहे होते हैं। इस तरह ये एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स का कंपोनेंट है, यानी कि ये डिफरेंट प्रोटीन्स के साथ मिलकर एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स बना रहे हैं। उसके साथ फिर ये एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंदर वेरियस सब्सटेंसेस की मूवमेंट को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो हमारे पास आता है म्यूकस, ठीक है। तो म्यूकस की जो प्रॉपर्टीज़ हैं, लुब्रिकेटिंग प्रॉपर्टीज़, वो भी gags की वजह से होती हैं। तो इनकी म्यूकस के अंदर ये जो प्रॉपर्टीज़ कंट्रीब्यूट करते हैं उसी वजह से gags को म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स भी कहा जाता है, ठीक है। अब इनकी कंपोजिशन की बात करें तो कंपोजिशन पे ये बने होते हैं एसिडिक शुगर, ठीक है, एसिडिक शुगर के साथ जुड़ा होता है अमाइनो शुगर, ठीक है, acidic sugar plus amino sugar, ठीक है, उनके ये पॉलीमर होते हैं, उनकी पावर एन कर दें, ठीक है। इस तरह large number of acidic sugar और अमाइनो शुगर मिलते हैं तो उससे के उनके मिलने से बनते हैं हेटेरोपॉलीसेकेराइड्स या gags, ठीक है। अब एसिडिक शुगर कौन सा हो सकता है? एसिडिक शुगर होता है या ग्लूकोइरोनिक एसिड होता है, ग्लूकोइरोनिक एसिड, ठीक है, या होता है आयोडोयूरोनिक एसिड, ठीक है, ग्लूकोइरोनिक एसिड या आयोडोयूरोनिक एसिड होता है। उसके बाद अमाइनो शुगर क्या होता है? अमाइनो शुगर glucosamine हो सकता है, ठीक है, glucosamine होता है, उसके अलावा गैलेक्टोजामीन होता है, ठीक है। तो ये इसके अंदर ज़्यादा जो मोस्ट कॉमन अमाइनो शुगर जो हैं वो पाए जाते हैं। अब इनके अंदर एक एक्सेप्शन आती है कि जो केराटिन सल्फेट है उसके अंदर एसिडिक शुगर नहीं होता, बल्कि उसके अंदर एसिडिक शुगर की बजाय यहाँ पे गैलेक्टोज मौजूद होता है, ठीक है। अमाइनो शुगर मौजूद होता है लेकिन उसके अंदर एसिडिक शुगर जो है मौजूद नहीं होता। ग्लूकोयूरोनिक एसिड और आयोडोयूरोनिक एसिड इनके स्ट्रक्चर्स हमने पीछे भी देखे थे, यहाँ पर भी देख लेते हैं कि ये है मॉलिक्यूल सिक्स मेंबर रिंग हम ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीजन है। अब टर्मिनल जो मोस्ट टर्मिनल कार्बन होता है C H two O H यहाँ पे होता है glucose के अंदर, लेकिन अगर उसको ऑक्सीडाइज करके सी डबल ओ एच बना दें तो ये हमारे पास बन जाता है ग्लूकोयूरोनिक एसिड। यहाँ पे उसी तरह ओ एच लगा दें, ठीक है, जो glucose में होता है O H H O H H H O H hydrogen O H और इधर हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये बन गया हमारा डी ग्लूकोयूरोनिक एसिड। और जो आयोडोयूरोनिक एसिड है उसका स्ट्रक्चर भी सेम है, लेकिन वो उसका सी फाइव एपीमर है, मतलब सी फाइव पे इसकी जो ग्रुप लगा हुआ है उसकी पोजीशन उलट हो जाएगी। तो आयोडोयूरोनिक एसिड का क्या फार्मूला होता है, इस तरह ओ एच, ठीक है, नीचे O H H O H H H O H और नीचे ओ एच एच। अब iodouronic acid C five epimer है, मतलब जो सी फाइव है इसके ऊपर ग्रुप की जो पोजीशन है वो उलट जाएगी, तो यहाँ पे सी डबल ओ एच नीचे आ जाएगा और एच जो है ऊपर चला जाएगा, तो ये आ जाता है आयोडो यूरोनिक एसिड, ठीक है। तो ये दो एसिडिक शुगर हैं जो gags के अंदर पाए जाते हैं। और अमाइनो शुगर glucosamine और गैलेक्टोजामीन है, ये हमने पढ़ा था कि कोई एक ओ एच उतार के मिसाल के तौर पे glucose का नॉर्मल स्ट्रक्चर जो है यहाँ पे मैं बनाऊँ देखूँ अगर, तो सपोज ये glucose का नॉर्मल स्ट्रक्चर है ओ एच ओ एच, ठीक है, उसके बाद एच ओ एच ऊपर C H two O H, ठीक है। बाकी सारे एलिमेंट्स मैं खुद नहीं लिख रहा, तो यहाँ से एक ओ एच को रिप्लेस करके इसकी जगह हम एन एच टू लगा देते हैं, तो ये बन जाता है glucosamine. इसी तरह गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर लिख के उसके साथ एन एच टू लगा दें तो वो बन जाएगा गैलेक्टोजामीन, ठीक है। तो इस तरह जो है अमाइनो शुगर जो है वो बनते हैं, ठीक है। अमाइनो शुगर हमने डेरिवेटिव ऑफ मोनोसेकेराइड्स में पढ़े थे पीछे। अब हमने पढ़ा है कि gags के ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है, तो इसकी मैं थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन करना चाहूँगा कि gags के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों होता है, ठीक है। ये एसिडिक शुगर है, इसके साथ सपोज मैं कोई भी अमाइनो शुगर बना रहा हूँ, एक फर्जी सा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ, किसी स्पेसिफिक टाइप का गैग जो है मैं नहीं बना रहा, तो ये एक अमाइनो शुगर है, ठीक है। यहाँ पे ओ एच एच वगैरह वो सारी अरेंजमेंट जो है ठीक है वो लगी हुई है। अब यहाँ पे एक स्पेसिफिक पॉइंट पे यहाँ पे ठीक है हमने लगाया हुआ था एन एच टू, लेकिन फिजियोलॉजिकल पी एच की बात करें तो उसके ऊपर एन एच टू जो है ये कह लें कि इसके प्रोटोनेटेड फॉर्म में होता है, ये होता है एन एच थ्री पॉजिटिव की फॉर्म में, जबकि जो ऊपर सी डबल ओ एच होता है ये डी प्रोटोनेटेड फॉर्म में होता है, इसके ऊपर C double O negative form में ये पड़ा होता है, ठीक है। तो उसके बाद इनका बॉन्ड बना होता है, जैसे भी जो भी लिंकेज बनता है, ठीक है, वो बाद में हम देखेंगे इनके लिंकेज वगैरह। एक फर्जी कंपाउंड मैंने बनाया गैग, ठीक है। तो फिजियोलॉजिकल पीएच पे एन एच थ्री जो है पॉजिटिव होता है और सी डबल ओ जो है वो नेगेटिव होता है। लेकिन होता क्या है गैग्स के अंदर, जो इनका एन एच थ्री है इसको इस, इसकी एसिटाइलेशन कर दी जाती है। हम सर मसलन जो एन एच ग्रुप है इसके साथ ग्रुप जोड़ दिया जाता है एसिटाइल ग्रुप, यानी कि सी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ठीक है, और सी एच थ्री, ये जो एसिटाइल ग्रुप है इसको एन एच ग्रुप के साथ जोड़ दिया जाता है। तो ये ग्रुप कुछ यूँ हो जाता है एन एच, ठीक है, और इसके साथ एसिटाइल ग्रुप आगे जुड़ जाता है सी ओ सी एच थ्री, ठीक है, यानी कि ये एन एच थ्री की बजाय जब एसिटाइलेशन हो जाती है तो एन एच थ्री की बजाय ये चेंज हो जाता है N H C O C H three में। तो मतलब जो पॉजिटिव चार्ज था वो तो न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है एसिटाइलेशन के ज़रिए, ठीक है, लेकिन जो नेगेटिव चार्ज है वो मौजूद होता है। इसकी वजह से एक तो इस पर नेगेटिव चार्ज होता है, दूसरा कुछ gags जो हैं वो सल्फेटेड होते हैं, उनके ऊपर सल्फेट लगा होता है, तो वो सल्फेट जो है वो भी नेगेटिवली चार्ज होता है, उसकी वजह से भी इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज जो है पाया जाता है। अब gags जो है इनके अंदर एबिलिटी होती है कि लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर को ये होल्ड करते हैं, ठीक है। इस तरह ये एक मिसाल के तौर पर गैग है, इसने काफ़ी सारा पानी जो है अकुमुलेट किया हुआ है। जब इसके ऊपर फोर्स लगाएं हम, बाहर से हम प्रेशर लगाएं, ठीक है, काफ़ी सारी फोर्स लगाएं कि इसको दबाएं ज़ोर से गैग को, तो क्या होगा कि इससे वाटर जो है एच टू ओ जो है वो बाहर की तरफ खारिज हो जाता है, एच टू ओ बाहर निकल जाता है, ठीक है। और इसके नतीजे में क्या होता है कि इसका साइज़ जो है वो सुकड़ कर साइज़ इसका छोटा हो जाता है। ये क्या होता है कि साइज़ इसका छोटा हो जाता है, सुकड़ कर कुछ यूँ हो जाता है, ठीक है। अब जब इसको छोड़ेंगे तो ये दोबारा पानी जो है अकुमुलेट कर लेगा, दोबारा वाटर जो है एच टू ओ इसके अंदर मूव करेगा, क्योंकि जो नेगेटिव चार्ज है इनके ऊपर एक दूसरे को रिपेल करेंगे, ज़्यादा जगह ऑक्यूपाई करेंगे और दरमियान में जगह वाटर फिल कर देगा। तो छोड़ने पे ये दोबारा अपने ओरिजिनल साइज़ को अटेन कर लेगा, ठीक है। इस तरह इनके gags को कंप्रेस करने से वाटर इनसे निकल जाता है और जब इनको छोड़ते हैं तो दोबारा ये वाटर को अटेन कर लेते हैं। आगे नेक्स्ट हम आ जाते हैं gags की टाइप्स की तरफ, ठीक है। तो gags के सिक्स मेजर ग्रुप्स हैं, ठीक है। एक आ जाता है chondroitin sulphate, आगे chondroitin sulphate जो है वो फोर पे भी सल्फेट हो सकता है, सिक्स पे भी सल्फेट हो सकता है। दूसरी इसकी टाइप आ जाती है केराटिन सल्फेट, ठीक है। तीसरी टाइप आ जाती है इसकी hyaluronic acid, ठीक है। चौथी इसकी टाइप आ जाती है डर्मेटिन सल्फेट, पांचवी इसकी टाइप आ जाती है हेपारिन, और छठी इसकी टाइप है हेपारिन सल्फेट, यानी chondroitin sulphate, keratin sulphate, hyaluronic acid, उसके बाद dermatan sulphate, heparin, heparin sulphate, ठीक है। तो अब इनकी टाइप्स में याद क्या करना है, इनकी टाइप्स में सबसे पहले तो जो मोनोमर्स हैं इसके उनको याद करना है, ठीक है। एसिडिक शुगर कौन सा है, अमाइनो शुगर कौन सा है, उसके बाद लिंकेज क्या है।
लिंकेज याद करना है और सल्फेट ग्रुप की पोजीशन याद करनी है और इनकी अपनी पोजीशन याद करनी है कि बॉडी में कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ें इनमें हमने याद करनी है। तो पहले नंबर पे आ जाए chondroitin फोर सिक्स सल्फेट पे, तो इसका जो मोनोमर है वो है एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन, ठीक है। ये मैंने एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन है, मैंने गैलेक्टोज बनाया। उसके बाद इसका है ग्लूकोइरोनिक एसिड, ये ग्लूकोइरोनिक एसिड का स्ट्रक्चर मैंने लिख दिया, ठीक है। ये ऊपर सी डबल ओ नेगेटिव लगा हुआ है। उसके बाद बॉन्डिंग इसमें होती है बीटा वन थ्री बॉन्डिंग। अब एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन है, ये गैलेक्टोज मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। और बॉन्डिंग चूँकि बीटा बॉन्डिंग है, गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर जो है वो भी मैंने बीटा बनाया, ओ एच ऊपर बनाया हुआ है। ग्लूकोइरोनिक एसिड ये भी बीटा बनाया, ओ एच ऊपर बनाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद गैलेक्टोज सी फोर ओपीमर एपीमर है glucose का, तो सी फोर पोजीशन पे ओ एच जो है अपोजिट है glucose के, glucose में ही नीचे होता है लेकिन गैलेक्टोज में ऊपर है। तो बीटा वन थ्री बॉन्डिंग है, ठीक है, यानी कि इसका सी वन इन्वॉल्व होगा और इसका सी थ्री इन्वॉल्व होगा, ठीक है। तो क्या होगा कि सी वन का जो ओ एच है, ये वाला ओ एच, इसका इंट्रैक्शन होगा इसके सी थ्री के ओ एच के साथ। तो सी थ्री के है इसका वन टू थ्री, ठीक है, ये सी थ्री है, तो इस ओ एच के साथ इसका इंट्रैक्शन होगा, ठीक है। तो इस ओ एच के साथ इंट्रैक्शन के नतीजे में वाटर मॉलिक्यूल इस, इसमें भी उसी इतना रिलीज होगा, ठीक है। तो बॉन्ड कुछ यूँ बनेगा कि यहाँ पे सेंटर में ऑक्सीजन आ जाएगी, ठीक है, और ये बॉन्ड जाके बन रहा है इस इस पॉइंट पे, ठीक है, यानी कि सी थ्री पॉइंट पे बन रहा है, यहाँ पे सी फोर पे नहीं बन रहा, ठीक है। और अंदर की तरफ जो ओ एच था उसके साथ बॉन्डिंग हो रही है। This bonding is beta one three bonding. उसके बाद सल्फेट जो है इसमें फोर पोजीशन पे भी सल्फेट हो सकता है, सिक्स पोजीशन पे भी सल्फेट हो सकता है। फोर पोजीशन किसकी, N acetyl galactosamine, N acetyl galactosamine की, ठीक है। तो इसमें फोर पोजीशन पे है वन टू थ्री फोर, तो ये जो फोर पोजीशन है इस पर जो ओ एच है इसमें एच को उतार के इसकी जगह सल्फ़र लगा दिया जाता है, ठीक है। तो सल्फ़र पे नेगेटिव टू चार्ज होता है। उसके बाद ये फोर, ये हो गया chondroitin फोर सल्फेट, अगर फोर पोजीशन पे सल्फेट लगा है तो अगर फोर पे ना लगे, फोर पे ओ एच ही बरकरार है, ठीक है, फोर पे ओ एच ही है, लेकिन अगर सल्फेट जो है सिक्स पोजीशन पे लगा दिया जाए, यहाँ से सिक्स पे से एच हटा के यहाँ पे सल्फेट लगा दिया जाए, तो ये होगा chondroitin सिक्स सल्फेट। तो दूसरे इसमें एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन था, तो यहाँ पे सी टू पोजीशन पे ओ एच के बजाय एन एच टू लगाया जाता है, ठीक है। एन एच टू के साथ फिर एसिटाइल ग्रुप लगा दिया जाता है, यानी कि सी ओ सी एच थ्री, तो ये बन जाता है एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन। तो इस स्ट्रक्चर को दोबारा देख लें, एक स्ट्रक्चर की समझ आ गई तो सबकी समझ आ जानी है, ठीक है। सबसे पहले ग्लूकोइरोनिक एसिड लिखा, ग्लूकोइरोनिक एसिड, आयोडोइरोनिक एसिड, इनके स्ट्रक्चर याद करने हैं गैलेक्टोजामीन, glucosamine के। तो ग्लूकोइरोनिक एसिड था और बीटा एक था, इसके लिए इसका ओ एच जो है ऊपर की तरफ था। उसके बाद ये सी डबल ओ नेगेटिव इसके साथ बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद गैलेक्टोज बनाना था एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन, तो गैलेक्टोज भी बीटा ओरिएंटेशन का बनाया। उसके बाद बॉन्डिंग जो थी बीटा वन थ्री बॉन्डिंग थी, ठीक है। तो वन पोजीशन का जो ओ एच है उसका इंट्रैक्शन हुआ थ्री पोजीशन के ओ एच के साथ, वाटर मालिक्यूल रिलीज हुआ और वन और थ्री के दरमियान बॉन्ड स्टैब्लिश हो गया। और सी टू पे हमने एन एच लगाया अमाइनो ग्रुप और उसके साथ acetyl group C O C H three लगा दिया, तो ये बन गया एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन, ठीक है, एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन है। उसके बाद जो ये पॉलीमर होता है, ठीक है, तो इसके बाद साथ बाद में एन लगा दिया जाता है, इसके शो करने के लिए एक पॉलीमर है, लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जो है इसके जुड़े हुए हैं, ठीक है। उसके बाद केराटिन सल्फेट पे आए तो केराटिन सल्फेट पे एसिडिक शुगर नहीं होता, बल्कि इसके अंदर एक ही गैलेक्टोज मौजूद होता है, ठीक है, एक गैलेक्टोज होता है। उसके बाद अमाइनो शुगर होता है एन एसिटाइल glucosamine, glucose से बना हुआ, और सल्फ़र जो है दोनों शुगर्स पे सल्फ़र मौजूद होता है, ठीक है। किस पोजीशन पे मौजूद होता है, ये सिक्स पे लगा होता है। उसके बाद बॉन्डिंग इसके अंदर होती है beta one four bonding. Beta bonding का मतलब दोनों शुगर बीटा कॉन्फ़िगरेशन के बनाने हैं। गैलेक्टोज बनाया बीटा कॉन्फ़िगरेशन का, पहले पॉइंट पे ओ एच ऊपर रखा, ठीक है। उसके बाद सी फोर एपीमर है तो सी फोर पे भी ओ एच ऊपर है, glucose में नीचे होता है, ठीक है। तो ये हो गया गैलेक्टोज, ठीक है। उसके बाद आ जाएँ जी एन एसिटाइल glucosamine पे, तो ये glucose बनाया लेकिन बीटा कॉन्फ़िगरेशन के ओ एच जो है ऊपर की तरफ है, और सी टू पे हमने अमाइनो ग्रुप लगाया एन एच और इसके साथ C O C H three acetyl group लगा दिया, ठीक है। उसके बाद बॉन्डिंग कौन सी है, बीटा वन फोर, इसमें वन का ओ एच जो है फोर के ओ एच के साथ इंटरेक्ट करेगा, वन और फोर का इंटरेक्शन होगा तो वाटर मालिक्यूल यहाँ से रिलीज होगा और इनकी बॉन्डिंग वन और फोर की आपस में बॉन्डिंग बन जाएगी, ठीक है। तो ये होगा बीटा वन फोर लिंकेज, और सल्फ़र जो है दोनों के सिक्स पोजीशन पे सल्फ़र जो है मौजूद है, ठीक है। तो ये था केराटिन सल्फेट। केराटिन सल्फेट के भी टू टाइप्स हैं, केराटिन सल्फेट वन है, केराटिन सल्फेट टू है, ठीक है। उनकी प्रोटीन के साथ इंटरेक्शन के लिहाज से वो टाइप्स बनाई गई हैं और उनकी लोकेशन भी डिफरेंट होती है। उसके बाद hyaluronic acid है, ठीक है। hyaluronic acid जो है इसकी प्रॉपर्टी है कि ये अनसल्फेटेड है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है और एमसीक्यू में सब के मोनोमर जो है एमसीक्यूज में पूछे जाते हैं, ठीक है। मोनोमर्स इंपॉर्टेंट है इनके एमसीक्यू के व्यू पॉइंट से। इसके अंदर कंपोनेंट होता है एन एसिटाइल glucosamine, ठीक है, और ग्लूकोइरोनिक एसिड। तो ये ग्लूकोइरोनिक एसिड का स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है, और बॉन्डिंग इसमें भी बीटा वन थ्री है, इसलिए दोनों का स्ट्रक्चर बीटा ओरिएंटेशन का बनाया, ओ एच ऊपर है, ठीक है। ये ग्लूकोइरोनिक एसिड हो गया। उसके बाद ये है एन एसिटाइल glucosamine, ये एसिटाइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, और बीटा ओरिएंटेशन का glucose है, तो इसमें बॉन्डिंग बीटा वन थ्री। उसी तरह ये वाला ओ एच जो है इस वाले ओ एच के साथ इंटरेक्ट करेगा, ठीक है, तो इनकी बॉन्डिंग हो जाएगी यहाँ पे ऑक्सीजन, ठीक है, इस ऑक्सीजन कार्बन के साथ इनकी बॉन्डिंग हो जाएगी और वाटर मालिक्यूल रिलीज हो जाएगा। इसके भी एन नंबर ऑफ मालिक्यूल जो हैं जुड़ेंगे और गैग जो है, गैग का स्ट्रक्चर जो है बना रहे होंगे।
आगे नेक्स्ट आ रहे हैं डर्मेटिन सल्फेट पे, तो इसके जो मोनोमर है इनमें एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन है और ओडोयूरोनिक एसिड है। तो ये मैंने स्ट्रक्चर बना दिया ओडोयूरोनिक एसिड का। बाकी स्ट्रक्चर सेम था ग्लूकोयूरोनिक एसिड के साथ, सिर्फ फ़र्क क्या है कि सी डबल ओ इसमें नीचे की तरफ अंदर की तरफ आ गया। बॉन्डिंग इसमें भी बीटा वन थ्री है और एन एसिटाइल गैलेक्टोजामीन है, वो भी बीटा कॉन्फ़िगरेशन का बनाना है। ओ एच इसमें ऊपर की तरफ होगा, ठीक है। तो ये नीचे एसिटाइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। और इसमें भी फिर क्या होगा, बॉन्डिंग बीटा वन थ्री है, तो इसके वन का ओ एच इसके थ्री के ओ एच के साथ इंटरेक्ट करेगा और इसमें भी यूँ बॉन्डिंग वन और थ्री की बॉन्डिंग जो है हो जाएगी। तो इसमें सल्फ़र जो है एस फोर पे फोर पोजीशन पे जो है सल्फ़र मौजूद होता है। तो फोर पोजीशन कौन सी है, one two three four, four position पे यहाँ पे सल्फ़र होता है, सल्फ़र पे नेगेटिव टू चार्जेस होते हैं, ठीक है। तो ये है डर्मेटिन सल्फेट। नेक्स्ट हेपारिन पे आ जाएँ तो हेपारिन में glucosamine है और ग्लूकोयूरोनिक एसिड है। तो ये ग्लूकोयूरोनिक एसिड बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये glucosamine बना हुआ है, लेकिन glucosamine में जो एन एच था, अमाइनो ग्रुप था, उसके साथ सल्फर लगा होता है, ठीक है। तो इसमें के अंदर लिंकेज क्या है, अल्फा लिंकेज है। अल्फा लिंकेज है इसलिए इसका ओ एच भी नीचे की तरफ है, इसका ओ एच भी नीचे की तरफ है, दोनों अल्फा कॉन्फ़िगरेशन के हैं। तो वन फोर बॉन्डिंग है, ये ओ एच इस ओ एच के साथ इंटरेक्ट करता है, ठीक है, और इनकी यूँ बॉन्डिंग हो जाती है अल्फा वन फोर लिंकेज के ज़रिए। उसके बाद यहाँ पे डिफरेंस देख लें हेपारिन और हेपारिन सल्फेट का। तो जो हेपारिन है इसके अंदर तीन जगह पे सल्फ़र है, ठीक है। यहाँ पे भी सल्फ़र लगा हुआ है, उसके बाद ये सल्फ़र लगा हुआ है, उसके बाद ऊपर तीसरा सल्फ़र ये लगा हुआ है। लेकिन जो हेपारिन सल्फेट है इसमें सल्फ़र जो है वो यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे भी सल्फ़र जो है मौजूद नहीं है और यहाँ पे भी मौजूद नहीं है, ठीक है। तो जो हेपारिन है, सिंपल हेपारिन, ये मोर सल्फेटेड है, जबकि हेपारिन सल्फेट जो है ये लेस सल्फेटेड है। इनका स्ट्रक्चरल डिफरेंस है। उसके अलावा इनका लोकेशन के लिहाज से डिफरेंस होता है। जो हेपारिन है ये एंटीकोगुलेंट है, जो मास्ट सेल है उनके अंदर पाया जाता है, जबकि हेपारिन सल्फेट जो है ये एक्स्ट्रा सेलुलर ये मेम्ब्रेन्स में पाया जाता है और मेम्ब्रेन्स को जो है स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। तो हेपारिन जो है एंटीकोगुलेंट और हेपारिन सल्फेट जो है ये मेम्ब्रेन्स को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये बुक में नहीं बने हुए, ठीक है, तो इनको आप जो है नोट कर लें। अब बुक पे आ जाएँ तो बुक पे ये सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे लिखी हुई हैं। ओवरव्यू ऑफ गैग जिसमें इसका रोल लिखा हुआ है ये पढ़ लेना, ठीक है। चैप्टर फोर्टीन में लिपन कॉट के यहाँ से ये स्ट्रक्चर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। नीचे स्ट्रक्चर ऑफ गैग से ये टॉपिक पढ़ना है, उसके बाद यहाँ पे ये स्ट्रक्चर जो ड्रा हुए हैं ये वाले स्ट्रक्चर जो हैं करने हैं, ठीक है। Relation of GAGs between structure and function, इसमें वाटर वाली कहानी है, ठीक है। और ये स्लिपरी नेचर होता है, उसके बाद वाटर को स्क्वीज़ कर देते हैं, ठीक है। और क्लासिफिकेशन है gags की। क्लासिफिकेशन के लिए यहाँ पे ये दी हुई है, ये जो फिगर है सारी पूरे पेज पे, यहाँ पे इसकी ये टाइप्स दी हुई हैं, ठीक है। टाइप्स के मोनोमर्स लिखे हुए हैं, उनकी बॉन्डिंग लिखी हुई है, उनके स्ट्रक्चर जो है वो ड्रा हुए हैं और उनकी लोकेशन भी बताई गई है, ठीक है। तो सबकी लोकेशन याद करनी है। और उसके बाद जो केराटिन सल्फेट है, केराटिन सल्फेट के टू टाइप्स हैं। केराटिन सल्फेट टू जो है वो कनेक्टिव टिश्यू में है, जबकि वन जो है वो कॉर्निया में पाया जाता है। hyaluronic acid या प्रोटियोग्लाइकन का कंपोनेंट, इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि ये अनसल्फेटेड होता है, ठीक है। उसके बाद ये साइनोवियल फ्लूइड के अंदर लूज कनेक्टिव टिश्यू कार्टिलेज के अंदर पाया जाता है। और उसके बाद डर्मेटिन सल्फेट है, ठीक है, ये स्किन के अंदर ब्लड वेसल हार्ट वाल्व में पाया जाता है। हेपारिन जो है एंटीकोगुलेंट है। उसके बाद हेपारिन सल्फेट जो है ये एक्स्ट्रा सेलुलर गैग है, ठीक है, और ये कंपोनेंट होता है सेल मेम्ब्रेन का, ठीक है जी। लेकिन जो हेपारिन है ये कंपोनेंट है इंट्रा सेलुलर कंपोनेंट होता है मास्ट सेल का, ठीक है, मास्ट सेल का, बेसोफिल का, ठीक है। ये भी एमसीक्यू पॉइंट से इंपॉर्टेंट है। हेपारिन इंट्रा सेलुलर भी होता है, हेपारिन सल्फेट एक्स्ट्रा सेलुलर होता है। अब स्ट्रक्चर जिनके समझने हैं, ठीक है, किस तरह बन रहे हैं, ठीक है, लेकिन ड्रॉ करने के लिए एग्जाम में ये नहीं आते। So it was all about GAGs. तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.